Hello friends, this is Suchita, आपका फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल पे जिसका नाम है Fundamentals of pharmacy. और आज हम बात करेंगे Potentiometric Titration के बारे में। मैंने पहले दो पार्ट्स में उसके एप्लीकेशंस तक के कवर कर दिया है। आज मैं Bpharm first syllabus के हिसाब से आपको बताऊंगी कि electrochemical cell जो कि Potentiometric Titration में यूज होता है वो कैसे बनता है, उसमें कौन से कौन से इलेक्ट्रोड यूज होते हैं और साथ ही साथ रेफरेंस इलेक्ट्रोड के बारे में कौन से कौन से यूज होते हैं, आज हम उनके बारे में भी बात टाइम गवाए हम स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। बट उसके पहले आपसे एक रिक्वेस्ट, प्लीज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे फ्यूचर वीडियोस जो आने वाले हैं उनका अपडेट मिलते रहे। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे ये video. Let's get started.
Okay, आज Potentiometric Titration में हम बात करेंगे electrochemical cell और उसके standard electrode के बारे में। ठीक, तो सबसे पहले जानते हैं ये पोटेंशियोमेट्रिक मेथड होती क्या है। Based on measurement of potential of electrochemical cell, हमें मेजर करना होता है पोटेंशियल किसका, electrochemical cell का। ठीक है, in the absence of appreciable current, और उसमें कोई भी करंट जो है वो नहीं होता। एप्रिशिएबल करंट की एब्सेंस में हमें पोटेंशियल मेजर करना होता है electrochemical cell का। यही है पोटेंशियोमेट्रिक मेथड। अब इसके बेसिक कंपोनेंट क्या क्या हैं, reference electrode, indicator electrode, salt bridge और साथ साथ में potential measuring device. Reference electrode हमें रेफरेंस देगा पोटेंशियल मेजरमेंट। फिर इंडिकेटर इलेक्ट्रोड हमें बताएगा कि जिस स्पीशीज में हमें, हमें इंटरेस्ट है उसको मेजर करता है। एक साल्ट ब्रिज होता है दोनों के कनेक्शन के लिए और एक होता है हमारा पोटेंशियल को मेजरिंग करने का डिवाइस। अब डिवाइस देखते हैं, आप देख रहे होंगे पोटेंशियोमीटर ऊपर है, रेफरेंस इलेक्ट्रोड है, हमें मेटालिक इंडिकेटर इलेक्ट्रोड भी दिख गया, साल्ट ब्रिज भी दिख गया, साथ में हमें एक पोरस मेम्ब्रेन है और जो इस ये पूरा सेटअप जिस चीज़ में घुसा हुआ है वो उसको कहते हैं अपन एनालाइट सॉल्यूशन। ई सेल तो E indicator minus E reference plus E J, मतलब पोटेंशियल कैसा होगा, indicator electrode minus reference electrode का प्लस ई जे, ई जे जो है हमारा salt bridge. For most of the electroanalytical method, the junction of potential is small enough to be neglected. और जो जंक्शन का पोटेंशियल है वो बहुत स्मॉल इनफ होता है और उसको अपन रिजेक्ट कर सकते हैं, जो आप साल्ट ब्रिज से जो जंक्शन बनता है उसका। आगे बात करते हैं, रेफरेंस इलेक्ट्रोड के बारे में, need one electrode of system to act as a reference against which the potential measurement can be made. हमें एक रेफरेंस रखना पड़ता है जिसके अपोज में अपन पोटेंशियल को मेजर कर सकें, ठीक है। डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं रेफरेंस इलेक्ट्रोड की, तो नोन और फिक्स्ड पोटेंशियल होना चाहिए उसका, ठीक है, पोटेंशियल भी नोन होना चाहिए और फिक्स्ड होना चाहिए। कांस्टेंट रिस्पॉन्स देना चाहिए, अलग-अलग रिस्पॉन्स नहीं देना चाहिए। इनसेंसिटिव होना चाहिए, जिस भी एनालाइट पे अपन डाल रहे हैं बिल्कुल उसको कोई, उसके साथ उसका कोई भी रिएक्शन नहीं होना चाहिए, और उसे Nerst equation को ओबे करना चाहिए, साथ ही साथ रिवर्सिबल होना चाहिए। Rugged and easy to assemble, rugged भी ईजी हो और जल्दी से असेंबल हो जाए। Always treated as the left hand electrode, और हमें हमेशा इसको लेफ्ट हैंड पर ही लगाना चाहिए, लेफ्ट हैंड में ही हमेशा इसको ट्रीट करना चाहिए। कॉमन रेफरेंस इलेक्ट्रोड हम लोग जो यूज़ करते हैं पोटेंशियोमेट्री में वो है कैलोमल इलेक्ट्रोड और सिल्वर सिल्वर क्लोराइड इलेक्ट्रोड। तो <clears throat> आगे चल के अपन बात कर रहे हैं अभी सैचुरेटेड कैलोमल इलेक्ट्रोड, ये क्या है, ठीक है। तो हाफ ऑफ द सेल इसमें क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा, H G H H G two C L twice standard है, के सी एल में डाला गया है। आधे सेल में H G two C L twice plus two E minus two H G plus two C L minus aqueous solution में है। रिस्पॉन्स जो है वो डिपेंडेंट होता है सी एल माइनस आयंस पे। Thus the K C L concentration must be specified, इसलिए हमें के सी एल का कंसंट्रेशन हमेशा ही स्पेसिफाइड रखना चाहिए। वाइडली यूज्ड होता है, ईज प्रिपरेशन में है, equilibrium due to temperature is slow, थोड़ा equilibrium due to temperature change is slow, थोड़ा स्लो रहता है। लीकेज के सी एल का हो सकता है, मर्करी कंटामिनेशन होता है, less common than once they were, still preferred for some certain applications, but less common है, बट फिर भी कुछ एप्लीकेशंस में हम लोग अभी भी स्टैंडर्ड कैलोमल इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं। उसकी पिक्चर भी आपको साइड में दिखाई दे रही है, कह सकते हैं डायग्राम। इन दोनों को, दोनों, अ, को पाइप्स को अलग करने के लिए 2 सेंटीमीटर का गैप रखा गया है, सैचुरेटेड सॉल्यूशन भरा गया है, उसमें के सी एल क्रिस्टल, उसके बाद कैलोमल पेस्ट भरा गया है और नीचे हमारा एच जी मतलब हमारा मरकरी। साथ ही साथ में सिक्स, सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का ये दूसरा ट्यूब है और 6 सेंटीमीटर का उसका वाई गॉट प्लग है, सॉरी वाई गॉट प्लग लगा हुआ है और 6 एम एम उसकी ब्रेथ है। और ये डिफरेंट टेम्परेचर्स पे आपको क-, कैसे कैसे कैलोमल इलेक्ट्रोड यूज़ होते हैं और क्या क्या है। यहाँ पर जो है temperature coefficient is significant, significantly larger, ये भी आपको बता दूँ टेम्परेचर का इसमें बहुत महत्व है। तो डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो है टेम्परेचर पे कैसे कैलोमल इलेक्ट्रोड यूज़ होते हैं वो इसमें आपको चार्ट पर दिख रहा है। नेक्स्ट अपन चलते हैं आगे।
Silver silver chloride electrode mostly use as reference electrode system, सबसे ज़्यादा रेफरेंस इलेक्ट्रोड अभी ये यूज़ हो रहा है। इमर्स करते हैं के सी एल सैचुरेटेड सॉल्यूशन में ए जी सी एल के साथ, हाफ रिप्रेजेंट करता है ए जी, ए जी सी एल और K C L, A G C L plus electron A G S plus C L minus. Advantage क्या है इसका over S C E standard calomel electrode? 60 से ऊपर जितना भी टेम्परेचर है अपन, जितना भी टेम्परेचर होता है उसमें अपन इसको यूज़ कर सकते हैं। और डिसएडवांटेज है कि एजी बहुत सारे आयंस के साथ रिएक्ट करता है और प्लगिंग भी कॉज कर सकता है। प्रिकॉशंस जब अपन यूज़ करते हैं ये वाला रेफरेंस इलेक्ट्रोड तो क्या क्या रखना चाहिए? लेवल अच्छा रखना चाहिए, रेफरेंस इलेक्ट्रोड के अबव रखना चाहिए। एनालाइट सॉल्यूशन का लेवल भी जो है वो जो है वो ही ऊपर रखना चाहिए ताकि कंफ्यूजन ना हो या रिएक्शंस को अपन एजी और एचजी के बीच में प्रिवेंट कर पाएँ। और need to prevent the flow of analyte solution in the reference electrode, और एनालाइट का जो फ्लो है रेफरेंस इलेक्ट्रोड में वो हमेशा हमें को रोकना पड़ेगा। साथ ही साथ प्लगिंग हो जाती है, एक्साइटेड बिहेवियर हो जाते हैं, तो इसलिए अपन सेकंड साइड ब्रिज भी यूज़ कर सकते हैं। साइड में आपको पिक्चर दिख रही है, इसका जो ट्यूब है वो 7.5 सेंटीमीटर बड़ा है, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन ऊपर है, K C L saturated with H C L भरा हुआ है, साथ में ए जी वायर लगा हुआ है कोटेड विद ए जी सी एल और है वाइगॉर प्लग, और इसकी भी चौड़ाई है, इसकी भी ओपनिंग की चौड़ाई है सिक्स एम एम नीचे की। अब different potential electrode in aqueous solution आपको दिख रहा है, वो आप देख सकते हैं, यूज करते हैं हम। Thank you.
होप आपको Potentiometric Titration समझ में आया हो, electrochemical cell उसमें क्या होते हैं वो समझ में आ गया, और अगर नहीं आया है तो please drop comment in the comment box so that I can give your answers of your queries. और अगर फिर से बोलती हूँ, अगर नहीं समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट जरूर लिखिए, अपनी क्वेरी जरूर लिखिए, मैं उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगी। और साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा। दूसरी बात, अगर आपको बाकी सारे Potentiometric Titration के, अ, वीडियोस देखने हैं तो उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर Play list को चेक कर सकते हैं। जो लोग ये वाला वीडियो पहली बार देख रहे हैं और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you for watching.